हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ जोधपुरी मिर्ची वड़ा की रेसिपी शेयर कर रही हूं। ये रेसिपी बनाने में बहुत आसान है, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे रमज़ान में इफ्तार में बनाएं, बहुत ही मज़े के ये मिर्ची वड़ा बनते हैं। तो चलिए इन्हें बनाना शुरू करते हैं। जोधपुरी मिर्ची वड़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये मोटी वाली हरी मिर्च ली है। इसको धो करके साफ़ कपड़े से साफ़ कर लिया है, ड्राई कर लिया है। अब इसको हम कट लगा लेंगे। तो मिर्ची के बीच में हमें इस तरीके से कट लगा लेना है। इस कट में हमें फिलिंग भरनी है। तो यहाँ पे ये देखिए, इस तरीके से जैसे हम अचार के लिए मिर्ची काटते हैं वैसे ही बड़ा के लिए काट लेंगे और इसमें हम फिलिंग भरेंगे। तो ये हमारी मिर्ची इस तरीके से हम पहले से रेडी करके रख लेंगे। तो सारी मिर्ची मैं कट लगा के मैं रख लेती हूँ। तो मिर्ची हमने कट लगा के रख ली है। यहाँ पे मैंने ले लिया एक कप बेसन। अब हम इसके लिए बैटर तैयार करेंगे। बैटर बनाने के लिए एक कप बेसन ले लिया है। इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। एक छोटी चम्मच भर के लाल मिर्च का पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर। चाट मसाला नहीं है तो अमचूर पाउडर डाल सकते हैं। नमक आधा छोटी चम्मच, आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मैंने दो चुटकी इसमें हींग डाली है। हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो हींग ज़रूर डालें और डाइजेशन में भी हेल्प करता है हींग। अब इसको मिक्स करके हम इसका बैटर बना लेंगे। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसका पकौड़ों के लिए जैसे बैटर बनाते हैं वैसा बैटर बना लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। एकदम लम्प्स फ्री बैटर आपको बनाना है इसका। मिक्स करते जाएंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे। इस तरीके से एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे, जिससे इसमें थोड़ी सी एयर भी फॉर्म हो जाएगी, एयर भी भर जाएगी, जिससे आपके पकौड़े जो है एकदम क्रिस्पी बनेंगे और बहुत ही फूले फूले बनेंगे। तो यहाँ पे देखिए मिक्स कर लिया हमने। तो इसी तरीके से आप पकौड़ा का बैटर भी बना सकते हैं। तो ये मिर्ची बड़ा का बैटर हमारा रेडी हो चुका है। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। इससे ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, इससे ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। इसे आराम से ये मिर्ची के ऊपर चिपक जाएगा। तो बस ऐसे ही थिकनेस इसकी होनी चाहिए। और अब इसको ढक करके हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिए हैं आलू, तीन आलू लिए उबले हुए, उबाल करके ठंडा कर लिया है और इसको मैं हाथों से ही तोड़ करके तैयार कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको कद्दूकस कर सकते हैं या फिर आप इसे पोटैटो मैशर की हेल्प से मैश कर लें। तो हाथों से भी बहुत अच्छे से क्रश हो जाएंगे। तो अब इसके अंदर हम थोड़े मसाले ऐड करेंगे और उसके बाद हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो एक छोटी चम्मच भर के लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर वन फोर टी स्पून। इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के हिसाब से, आधा छोटी चम्मच के करीब नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें।
आधा छोटी चम्मच भर के हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर और एक छोटी चम्मच भर के इसमें डालेंगे हम अमचूर पाउडर। और अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो एक नींबू का रस निकाल करके वो ऐड कर लें इसमें। नींबू का रस या अमचूर पाउडर डालने से हमारे जो वड़े हैं बहुत ही चटपटे से बनेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच चीनी। चीनी हमारे सारे फ्लेवर्स को बैलेंस करेगी, बहुत ही अच्छा टेस्ट इसमें डेवलप होगा। तो आप चीनी ज़रूर ऐड करें। ऑथेंटिक रेसिपी जो होती है जोधपुरी मिर्ची वड़ा की, उसमें चीनी थोड़ा सा ज़रूर पड़ता है तो उसका टेस्ट अलग ही आता है। तो चीनी आप ज़रूर ऐड करें। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने एक एक टेबल स्पून ऑयल गरम कर लिया है। इसमें डालेंगे हम आधा छोटी चम्मच जीरा और दो पिंच के करीब हींग ऐड करेंगे। हींग और जीरे को थोड़ा सा पकने देंगे। फ्लेम को अभी मैंने मीडियम रखा हुआ है। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है, नहीं तो जीरा एकदम से जल जाएगा। और इसके बाद मैंने आधा छोटी चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक इसमें डाला है। एक हरी मिर्च काट करके डाल दी है, बारीक काट करके। तो अदरक को आप ग्रेट करके डाल सकते हैं या फिर आप इसको बारीक काट करके डाल सकते हैं। अब आलू का जो मसाला तैयार किया था वो इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे इसमें और सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट के लिए इसे चलाते हुए भून लेंगे। इस तरीके से भूनकर जब हम मसाला मिर्चियों में भरेंगे तो मिर्ची का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो इसको एक से दो मिनट भूनना है और उसके बाद हमारा ये मसाला रेडी हो जाएगा। मसाला हमारा रेडी हो चुका है, इसको ठंडा कर लेंगे एक अलग बर्तन में डाल करके। तो यहाँ पे मैंने इसको ठंडा कर लिया था एक अलग प्लेट में डाल करके, ये ठंडा हो चुका है। अब हम मिर्ची के अंदर इसको भर लेंगे। तो स्टफिंग आपको इस तरीके से करनी है, मिर्ची के अंदर ये स्टफिंग आप चम्मच की हेल्प से भरें या फिर हाथ की हेल्प से भरें। खूब अच्छे से प्रेस करके हम इसके अंदर अच्छे से फिलिंग भर देंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए मिर्ची में अच्छे से मैंने फिलिंग भर दी है। जितनी फिलिंग आप भरना चाहें उस हिसाब से आप भर सकते हैं, लेकिन मिर्ची में अच्छी फिलिंग भरी होनी चाहिए। तो यहाँ पे ये मिर्ची में मैंने फिलिंग भर दी है। इसी तरीके से बाकी की मिर्ची की फिलिंग बना करके रेडी कर लेंगे। तो सारी मिर्ची में फिलिंग हमने भर ली है। अब हम हमारे बैटर को देखते हैं। इसमें मैंने डाला है one four teaspoon baking soda, खाने वाला सोडा। थोड़ा सा एक चम्मच के करीब पानी डाल करके इसको मिक्स कर लेंगे। बेकिंग सोडा डालने से मिर्ची वड़ा हमारे बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। तो ये बैटर हमारा रेडी है। ये देखिए, बेकिंग सोडा डालने से काफ़ी फ्लफी हो गया हमारा बैटर और इसको इस तरीके से मिर्ची के ऊपर कोट करना है और इस तरीके से उठाते हुए मिर्ची को आप ऑयल में डाल दें। तो ऑयल मैंने पहले से गर्म कर रखा है। ऑयल आपका अच्छा गर्म होना चाहिए जब आप मिर्ची को फ्राई करने के लिए डालेंगे। तो इसी तरीके से हम एक और मिर्ची इसमें डाल देंगे और उलट पलट करते हुए हम गोल्डन ब्राउन कलर आने तक मिर्ची को फ्राई कर लेंगे। तो इसको पलट के दूसरी साइड से भी फ्राई करेंगे और साथ में एक और मिर्ची हम इसमें डाल देंगे फ्राई करने के लिए। तो आप एक साथ बहुत सारी मिर्ची ना डालें, धीरे धीरे करके एक एक दो दो करके फ्राई कर लें। तो यहाँ पे ये देखिए हमारी मिर्ची के ऊपर बहुत ही अच्छा कलर आ गया है गोल्डन ब्राउन और काफ़ी क्रिस्पी दिख रही है। बस इसको निकाल लेंगे और इसे टमाटो केचप या फिर आप हरे धनिया की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की ये मिर्ची बनती है। आप एक बार इस तरीके से ये recipe ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। And thanks for watching this video.